मुक्त परम्दाद में दाया साथ अस्क्रावलेकूद जो बाते दिलों से निकलती है जो बाते दिलों से निकलती है वो दिलों के असर करती है सबसे पहले हम इंसान है बाद में हिंदू या मुसल्मान है किसी से कोई सिकोई नसिला भी दिये शिकायथ करता हूँ रहे आप और हम समस्लामत बस यह दुआ करता हूँ वाल उसमान के योग स्टेज पर तस्रीफ फर्मा मेहमाने खुसुसी, मुट्टी साहब, मौलाना साहब, कारी साहब, हाफिस साहब और यहाँ पर मौझूद सभी मेरे किता समान बुजर्गों, नोजवान साथियों और मेरे सामने पैठे प्यारे प्यारे नंदे नंदे बच्चों आप सब को 36 जनुवरी कंड़कंतर दिवस की बहुत-बहुत बुबारपाद तो थोड़ा इसने पहले मेरे पोराम नहारपूर था, थोड़ा लेट हो गया, गुस्तावी माफी जाओगा और आपको बच्चों ने बहुत अच्छी तरीके से और बहुत खुसी हो रही है वहारे को कि वह ऐसा अच्छा बोराम मुलाना साथ ने किया, और आप सब गवासियों ने इसमें सहयों किया, मैं आपको दन्यवाद करना चाहूँगा तो मैं जैसे कि अभी बच्चे कह रहे हैं थे, उसी कड़ी को आगे जोड़ता हुआ, आपको ये बताता हूँ, कि ये तेर्गा जन्दा, जो पंदरा अगस को चपी जन्वरी को फेराया जाता है इस जन्दे के तीन रंग है, सबसे पहले निचे हरा रंग है इसमें, हरा रंग हर्यानी और खुशानी का रंग है, हमारा देश खुशान हो, आप सब खुशान हो, उससे उपर ये वाइट रंग है, सिफेद रंग, सिफेद रंग इसमें अमन सांती का पर्तीद है, हम सब अ तो तरकी मुद्वाफुदा जाएगी तीसरे इसमें है यह ना नारंगी कमर्ज में यह त्याग और वलिदान का है जब जो हमारे देश पर मुसीबत आई जब जो हमारे देश पर ऐसी विप्दा आई तो तारी गवाए तारी गवाए कि यहां पर भारी संक्या में मौजूद मेरे कम्यूटी के लोग यहां पर बैटे हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगा तारी गवाए जब जब इस देश को खूल की दूद पड़ी तो हमारे मुस्मान भाईयों ने कोई पीछे कदम नहीं दाया अपने खूम देने से बुरे सब्सक्राइब के लिए कुछ आर्जू तो नहीं है कुछ आर्जू तो नहीं है लाके चराशी रग्दों खाके वतन कफल में उनकी आगरी वाइप अपड़े वतन की निठी अपड़े वतन की निठी से प्यार इसी तरह 1965 की जंग में हमारे जुस्मन देश की फोज चीरती हुए हमारे सेन्यों को मारती हुए हिंदुस्तान में पर्वेश कर चुकी थी लेकिन एक जामाज सिपाई उसने पनी चाकी पर पंबान करके जुस्मन की सोच को नेसल अबूद कर दिया और मैं जाड़ा चाहूँगा वो इसी मदर्से से इनी मदर्से पढ़के निकला कि इसी तरह से हमारे देश की टेक्नलोजी की बात हो हमारे एपीजें तुर्कवाम साहब इनी मंदर्सों से फारिग हो करके उन्हों ने देश को परमादू सकती थी निजालय युक को बनाया तो यह 26 जनवरी का पोरा आख सब लोग यानि मंदर्सों में पुरे देश में पहले से मनाता है बनाया जाता रहा है लेकिन आज कुछ फासिताल पे हमारे देश को तोड़ा चाहती है देश को खोगा करना चाहती है कैसे हमारे भाईचारे को खतल करना चाहती है लेकिन हम सब ऐसे पूराम करकर अपने भाईचारे को मत्वूत करना चाहते है हिंदु मुस्लिम एक्ता को बढ़ा देना चाहते है क्योंकि जब देश अजाद हुआ तो सब का एक हिनारा था कि देश को अजाद कराया जाए चैह उसमें हिंदु गई हो चैह उसमें सहीद भगत सीम हो चैह उसमें चंदर सेगर हो और चैह इस्ताखुन रखा हो सब ने यानि के देश को अजाद करने के लिए बहुत सी मावन अगने लानों को पुर्बान कर दिया बहुत सी हमारी पैम बेडिया वीदुआ हो गई मिलते हैं जमाने बर में आशी कही मिलते हैं जमाने बर में आशी कही मगर वतन से खूमसूरत कोई सनम नहीं होता नोटों में लिपटकर सोने में सिबटकर मरे है कही मगर पिरंगे से खूमसूरत कोई कशन नहीं होता तो मैं चाहता हूँ कि यहां पर मुझूद मेरे सभी भाई, सभी जो हमारे मुझूदी साहब है, इमान साहब है, पाखुदी निधा भी रही है लेकिन मेरी तरख्वास है सबसे, एक छोटे-छोटे बच्चों को जो आने वाले कल का दूश्या है, इनके दिलों में देज भग्ती, देज प्रेम, भाईचारा, अमन सांती, इस तरीके से भरी जाए, कि छोट अगर मेरे हिंदू भाई को लगे, तो दग मेरे हिंदू भाई को हो, तो ऐसा हिंदूस्तान अगर बढ़े, तो मैं समझता हूँ, कि एक अनुखी निसाल, क्योंकि हमारा देर, दंगा जोट पहजीब के नाम से जा जाता है, आलवड में सबसे बड़ा लोग तंतर, ये हिंदूस्तान, जहां पर तरह तरह जाती के लोग, तरह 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 होजा पाट करते हैं, और सब अमन अलसांती से रहते हैं, मेरी नींद को तखलीब, मेरी नींद को तखलीब, न मंदिर की घंटी से है, मेरी नींद को तखलीब, न मंदिर की घंटी से है, न मस्जीर की अजान से है, मेरी नींद को तखलीब, सीनों पर मरते जवान, और करता हूँ और आप सो को फिर दुबारा फिर जबी जन्वरी की बहुत-बहुत मुभारबाद देता हूँ जय हिंग